हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी को हमारे YouTube channel JP classes पे। आज हम लोग कक्षा सात का अध्याय दो का, जिसका नाम है नये राजा एवं उनके राज्य, और किसी किसी बुक में दिया हुआ है इसी चैप्टर का नाम है नए राजवंशों का उदय। तो इससे कंफ्यूजन नहीं होना है, किसी चैप्टर में किसी बुक में दे दिया है नये राजा एवं उनके राज्य, और किसी बुक में दिया है नए राज्यों का उदय, नए राजवंशों का उदय। तो इससे कंफ्यूजन नहीं होना है। कक्षा सात का इतिहास का चैप्टर दो है, जिसको हम लोग चैप्टर के बारे में पिछले अध्याय में हम लोग पूरी अच्छी तरह से रीड कर चुके थे, जो कि कक्षा सात का इतिहास का चैप्टर टू है। किसी बुक में दिया हुआ है नए राजवंशों का उदय चैप्टर का नाम, और किसी बुक में दिया हुआ है नये राजा एवं उनके राज्य। तो उसके आज हम लोग Question answer को देखने वाले हैं। तो चलिए बिना देर किए क्वेश्चन को देखते हैं। पाठ्यगत प्रश्न, यानी जो चैप्टर था उससे कुछ प्रश्न थे, उसको पहले हम लोग देख लेते हैं पाठ्य वाला प्रश्न। उसके बाद प्रश्न अभ्यास से भी जो प्रश्न थे उनको भी हम लोग देखेंगे। पहला प्रश्न पूछ रहा है, क्या आपके विचार से उस दौर में एक शासक बनने के लिए क्षत्रिय के रूप में पैदा होना महत्वपूर्ण था? मतलब जो चैप्टर हम लोग पढ़े थे नए राजवंशों का उदय या नये राजा एवं उनके राज्य, उस चैप्टर के अनुसार क्या किसी भी दौर का शासक बनना क्षत्रिय रूप में पैदा होना महत्वपूर्ण था, इसके बारे में पूछा जा रहा है। तो आंसर हो जाएगा, हमारे विचार से उस दौर में एक शासक बनने के लिए क्षत्रिय के रूप में पैदा होना महत्वपूर्ण नहीं था। भारत के कई गैर क्षत्रिय शासन हुए, जिनमें कदम, मयूर शर्मन और गुज्जर प्रतिहार हरिश्चंद्र जो कि ब्राह्मण थे। तो इससे क्या पता चलता है कि क्षत्रिय कुल में जन्म लेना महत्वपूर्ण नहीं था किसी दौर का शासक बनने के लिए, क्योंकि जो मयूरन शर्मन और गुज्जर प्रतिहार हरिश्चंद्र जो थे, इन सभी ने शासक शासन किए, शासक बने, लेकिन इन सभी ने क्षत्रिय नहीं थे, ये क्या थे, ब्राह्मण थे। तो इससे क्या पता था कि क्या पता चलता है कि महत्वपूर्ण नहीं था क्षत्रिय धर्म, क्षत्रिय रूप में पैदा होना। जिन्होंने अपने परंपरागत पेशे को छोड़कर शास्त्र को अपना लिया, जो ब्राह्मण थे हरिश्चंद्र, जो प्रतिहार हरिश्चंद्र थे, ब्राह्मण थे, उन्होंने अपने परंपरागत पेशे जो ब्राह्मण का होता है उसको छोड़ लिया था। अब इसके अतिरिक्त कई और भी शासक हुए थे जो क्षत्रिय नहीं थे, लेकिन उस दौर में भारत के अधिकांश शासक क्षत्रिय कहलाते थे और होते थे। तो यह बात निर्भर नहीं करता है। दूसरा प्रश्न पूछा जा रहा है, दूसरा प्रश्न यहाँ पर है कि प्रशासन का वह रूप आज की व्यवस्था से किन मायनों में भिन्न था। जो प्रशासन का रूप होता था चैप्टर में, वह आज की व्यवस्था से किन मायनों में यानी किन रूपों में अलग है, भिन्न है। तब मध्यकाल में भारत में भारत में राजतंत्र कायम था। राजतंत्र में शासक वंशानुगत हुआ करते थे। जो राजतंत्र हुआ करता था उसमें क्या होते थे, शासक जो होते थे वंशानुगत होते थे, मतलब जो बना उसके पेट बेटा, उसके बेटा, उसके बेटा, मतलब वंशानुगत शासक हुआ करता था राजतंत्र में। अर्थात राजा का पुत्र ही राजा होता था। लेकिन आज की प्रशासनिक व्यवस्था लोकतांत्रिक हो गई है। पहले क्या था कि राजतंत्र हुआ करता था, वंशानुगत लोग शासन किया करते थे और शासन बनते थे। लेकिन आज के जो प्रशासनिक व्यवस्था है वह लोकतांत्रिक हो गई है, जिसमें जनता द्वारा चुने गए हुए प्रतिनिधि ही शासन करते हैं। जनता के चुने हुए प्रतिनिधि ही सरकार का गठन करते हैं। मध्यकाल में जनता किसी भी राजा का ना तो चुनाव कर सकती थी और ना ही उसे हटा सकती थी। लेकिन आज क्या है कि लोग अपने अनुसार प्रतिनिधि को चुन सकते हैं, शासन चुन सकते हैं और उसके अपने अनुसार हटा सकते हैं। तो यह था कुछ भिन्न मायनों में भिन्न। अगला प्रश्न आता है कि मानचित्र एक को देखें और वे कारण बताइए जिनके चलते ये शासक कन्नौज और गंगा घाटी के ऊपर अपना नियंत्रण चाहते थे। क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि मानचित्र एक जो है, जहाँ पे क्या शासक जो होते थे वह कन्नौज और गंगा घाटी के जो जगह है उस पर क्यों नियंत्रण करना चाहते थे। तो आठवीं सदी से लेकर बारहवीं सदी के पूर्वार्ध तक कन्नौज भारत का राजनीतिक शक्ति का केंद्र रहा था और कन्नौज उत्तर भारत के मध्य में स्थित था। जो कन्नौज था वह उत्तर और भारत के मध्य में स्थित था, इसलिए गुज्जर प्रतिहार, पाल वंश और राजपूत वंश के राजाओं ने लंबे समय तक कन्नौज के लिए संघर्ष किया, यानी युद्ध किया, जिससे इन शासकों का कन्नौज पर नियंत्रण कायम हो सके। जिससे क्या हो कि इन शासकों का जो है वह कन्नौज पर अपना नियंत्रण कायम कर सके। चूँकि इस लंबी चली लड़ाई में तीन पक्ष थे और इसलिए इतिहासकारों ने प्रायः इसकी चर्चा त्रिपक्षीय संघर्ष के रूप में भी की थी। यह जो कन्नौज और गंगा घाटी के लिए जो संघर्ष था, तो इसमें कौन-कौन संघर्ष कर रहे थे? कन्नौज कर रहे थे और कन्नौज थे और गुज्जर प्रतिहार और पाल वंश और राजकूट वंश। तो जो गुर्जर प्रतिहार थे और पाल वंश और राजकूट वंश थे, यह तीन वंश थे जो कि कन्नौज पे अपना शासन करने के लिए संघर्ष कर रहे थे और लड़ाइयाँ, लंबी लड़ाइयाँ चल रही थी इन तीनों के बीच। तो इतिहासकारों ने इन्हें किस नाम से नाम दे दिया? त्रिपक्षीय संघर्ष के रूप में, क्योंकि इसमें तीन पक्ष के लोग लड़ाई यानी युद्ध कर रहे थे। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है कि प्राचीन एवं मध्य काल के राजाओं द्वारा की गई कई तरह के दावा किए जाते थे। जो प्राचीन एवं मध्यकाल के राजा थे उनके द्वारा कई तरह के दावे किए जाते थे यानी वादे किए जाते थे। आपके विचार से ऐसे दावे उन्होंने क्यों किए होंगे? तो कई परिस्थितियों में शासक कई तरह के दावे करते थे। परिस्थितियाँ क्या था पता था हम लोग को, पता है, अध्याय में भी हम लोग समझ चुके हैं। परिस्थितियाँ जो कि किसी वस्तु विशेष के प्रशंसा के रूप में लिखे गए ग्रंथ को परिस्थितियाँ कहते हैं। मिसाल के लिए सुरवीर विजय योद्धा के रूप में समुद्रगुप्त ने अपने परिस्थिति में वर्णन किया कि आंध्र, संदेव, विदर्भ और कलिंग के राजा उनके आगे तभी धराशायी हो गए थे जब वे राजकुमार थे। तो इस तरह की परिस्थितियाँ थी, बढ़ा चढ़ा के लिखा गया था कि जो संदेव और विदर्भ और कलिंग के राजा थे वह समुद्रगुप्त के सामने तभी धाराशायी हो गए थे, यानी अपने आप को तभी हार मान लिए थे जब वे राजकुमार राजकुमार हुआ करते थे। इस तरह के दावे शासक अपने आप को सम्मानित और गौरवान्वित करने के लिए किया करते थे। इस तरह के दावे जो करते थे वह अपने आप को बड़ा, बड़ा और सम्मानित करने के लिए किया जाता था। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न आता है कि मानचित्र एक को दोबारा देखिए और विचार विमर्श कीजिए कि चहमानों ने अपने इलाकों का विस्तार क्यों करना चाहा होगा। जो चहमान थे यानी चौहानों ने अपने इलाके का विस्तार यानी फैलाव क्यों करना चाहा था। तो चहमान दिल्ली और अजमेर के आसपास के क्षेत्र पर शासन करते थे। जो चहमान थे यानी इन्हीं को चौहान कहा जाता था। ये जो थे दिल्ली और अजमेर के आसपास के जो भी क्षेत्र थे उन पर इनका शासन हुआ करता था। उन्होंने पश्चिमी और पूर्व की ओर अपने नियंत्रण क्षेत्र का विस्तार करना चाहा था। किधर? पश्चिम और पूर्व की ओर, जहां उन्हें गुजरात के चालुक्य और पश्चिम उत्तर प्रदेश के गढ़वालों से टक्कर लेनी पड़ी यानी लड़ाई लड़नी पड़ी। चौहानों ने अपनी शक्ति को मजबूत करने के लिए, अपनी प्रतिष्ठा बनाए रखने के लिए, बढ़ाने के लिए अपने साम्राज्य में विस्तार करना चाहा होगा। उन्होंने ऐसा क्यों किया? अपनी मजबूती, अपनी शक्ति को मजबूत करने के लिए, अपनी प्रतिष्ठा को, इज्जत प्रतिष्ठा को बढ़ाने के लिए साम्राज्य का विस्तार करना चाहा था। अगला प्रश्न आता है, क्या आपको लगता है कि महिलाएं इन सभाओं में हिस्सेदारी करती थी? क्या आप समझते हैं कि समितियों के सदस्य के चुनाव के लिए लॉटरी का तरीका उपयोगी होता है? तो महिलाओं सभाओं में भाग लेने का प्रमाण इतिहास के किसी भी साक्ष्य में नहीं मिलता है। जो महिलाएं हैं उनको किसी भी सभा में भाग लेने का जो प्रमाण है यानी सबूत है वह किसी भी इतिहास के साक्ष्य से नहीं मिलता है। चोल प्रशासन के कुछ समितियों में ही सदस्यों को चुनाव लॉटरी से किया जाता था, बाकी सदस्यों का चुनाव प्रशासनिक अधिकारियों द्वारा किया जाता है। जो एक मिनट, चुनाव जो किया जाता था वह लॉटरी के माध्यम से किया जाता था और बाकी सदस्यों का चुनाव प्रशासनिक अधिकारियों द्वारा किया जाता था। कुछ समितियों का सदस्य समितियों का सदस्य के चुनाव के लिए लॉटरी का तरीका सही है। अब प्रश्न अभ्यास के जो भी क्वेश्चन है उसको देख लेंगे। प्रश्न अभ्यास के जो कि पाठ्य पुस्तक में दिए गए हैं। पहला प्रश्न है जोड़ा बनाओ। पहला प्रश्न है जोड़ा बनाओ। पहला में दिया है गुज्जर प्रतिहार। गुज्जर प्रतिहार इनमें से किससे संबंधित रखता था? तो गुज्जर प्रतिहार जो थे वह गुजरात और राजस्थान के राजाएं हुआ करते थे। राष्ट्रकूट, तो राष्ट्रकूट जो थे वह पश्चिमी दक्कन के होते थे। पाल जो थे वह पाल की बंगाल के राजा हुआ करते थे। चोल वंश तमिल के। तो इस तरह से इसको मिलान करना था जो कि हमने कर दिया। यह प्रश्न अभ्यास के क्वेश्चन है कक्षा सात का इतिहास चैप्टर नये राजा एवं उनके राज्य या नए राजवंशों का उदय। दूसरा प्रश्न पूछा जा रहा है त्रिपक्षीय संघर्ष में लगे तीनों पक्ष कौन कौन से थे? तो त्रिपक्षीय संघर्ष में लगे तीनों पक्ष निम्नलिखित थे। पहला था गुज्जर प्रतिहार, दूसरा राष्ट्रकूट, तीसरा पाल। तो यह तीन थे जो त्रिपक्षीय संघर्ष में लगे हुए थे। अगला प्रश्न, तीसरा प्रश्न आता है चोल साम्राज्य में सभा की किसी समिति का सदस्य बनने के लिए आवश्यक शर्तें क्या थी? मतलब चोल साम्राज्य जो था उसकी सभा की समिति में सदस्य बनने के लिए क्या शर्तें थी, क्या नियम कानून थे? तो चोल साम्राज्य में सभा की किसी समिति का सदस्य बनने के लिए निम्न शर्तें आवश्यक थी। पहला, सभी सदस्यता के लिए इच्छुक लोगों को ऐसी भूमि का स्वामी होना चाहिए जहां से उन्हें भू राजस्व वसूला जा सके, यानी भूमि का कर वसूला जा सके, यह गुण होना चाहिए था। दूसरा, उनके पास अपना घर होना चाहिए था। तीसरा, उनकी उम्र 35 से 70 के बीच होनी चाहिए थी। चौथा, उन्हें वेदों का ज्ञान होना चाहिए था। और पांचवा, ईमानदार होना चाहिए था उन्हें, और उन्हें प्रशासनिक मामलों की अच्छी जानकारी होनी चाहिए थे। तो इस तरह से कुछ शर्तें थे सदस्यता में भाग लेने के लिए। अगला प्रश्न आता है कि चौहानों ने चाहमानों के नियंत्रण में आने वाले दो प्रमुख नगर कौन से थे? तो चाहमानों के नियंत्रण में आने वाले दो प्रमुख नगर निम्नलिखित थे, कन्नौज, बनारस, और दो और भी थे, इंद्रप्रस्थ और प्रयाग, जो कि हमने लिख दिया है, लेकिन यहाँ पे केवल दो ही पूछा है तो आप दो ही लिख सकते हैं। याद करने के लिए चारों थे यह, जो कि प्रमुख नगर हुआ करते थे चौहानों के। पांचवा प्रश्न है, राष्ट्रकूट कैसे शक्तिशाली बने? जो राष्ट्रकूट थे वह किस तरह से शक्तिशाली बने? तो राष्ट्रकूट शुरू में कर्नाटक के चालुक्य राजाओं के अधीन हुआ करते थे, माने चालुक्य के राजा के नीचे काम किया करते थे, उनके नीचे रहा करते थे। आठवीं सदी के मध्य में एक राष्ट्रकूट शासक दंती दुर्ग ने चालुक्यों की अधीनता को क्या किया, अंगीकार कर दिया था। बाद में चालुक्यों ने उसने चालुक्यों को उसने हराया और अपनी सैनिक शक्ति में वृद्धि की। किसने की थी? तो दंती दुर्ग ने की थी। अगला प्रश्न है छठा, नए राजवंशों ने स्वीकृत हासिल करने के लिए क्या किया? तो नए राजवंशों ने स्वीकृत हासिल करने के लिए निम्नलिखित कार्य किए। पहला, राजा लोग नए राजवंशों को अपने महात या सामंत के रूप में मान्यता देते थे। दूसरा, अधिक सत्ता और संपदा हासिल करने पर सामंत अपने आप को महासामंत यानी महामंडलेश्वर इत्यादि घोषित कर लेते थे, यानी पूरे भूस पूरे भूस्वामी का, पूरे मंडल का स्वामी अपने आप को घोषित कर रहे थे। तीसरा, कभी-कभी वे अपने स्वामी के आधिपत्य से स्वतंत्र हो जाने के भी दावा किया करते थे। उद्यमी परिवार के पुरुषों ने अपनी राजशाही कायम करने के लिए सैन्य कौशल का भी इस्तेमाल किया था। तो यह कुछ थे नए राजवंशों की स्वीकृति हासिल करने के लिए किए गए कार्य। अगला प्रश्न है सातवां प्रश्न, तमिल क्षेत्र में किस तरह की सिंचाई व्यवस्था का विकास हुआ था? तो तमिल क्षेत्र में सिंचाई व्यवस्था का विकास निम्न प्रकार से हुआ था। प्राकृतिक झीलों से सिंचाई की व्यवस्था की गई थी। अनेक नहरों को निर्मित किया गया था सिंचाई के लिए। कई तालाबों और हौजों का निर्माण किया गया था। अनेक क्षेत्रों में नए कुएं खुदवाए गए थे। किस लिए? तो तमिल क्षेत्र में सिंचाई की व्यवस्था को विकास करने के लिए, विकसित करने के लिए।
अगला प्रश्न है, चोल मंदिर के साथ कौन कौन सी गतिविधियां जुड़ी हुई थी? तो चोल मंदिर के साथ निम्नलिखित गतिविधियां जुड़ी हुई थी। पहला, चोल मंदिर अक्सर अपने आसपास विकसित होने वाली बस्तियां का केंद्र बन गए थे। जो चोल था वह अपने आसपास के विकसित होने वाली बस्तियों का क्या बना था? केंद्र बना था। ये शिल्प उत्पादन केंद्र थे, यहाँ पे शिल्पकार के उत्पादन केंद्र थे, यहाँ पे मूर्ति उर्ति मूर्ति वगैरह बनाया जाता था। यह मंदिर शासकों और अन्य लोगों द्वारा दी गई भूमि से ही संपन्न हो गए थे। यह जो मंदिर बना था वह लोगों द्वारा दी गई भूमि पर ही संपन्न किया गया था। मंदिर के लिए काम करने वाले पुरोहित, मालाकार, बावर्ची, मेहनत, संगीतकार, नृत्यक आदि प्रमुख थे। मंदिर सिर्फ पूजा आराधना का ही केंद्र नहीं था, बल्कि आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक जीवन का भी केंद्र हुआ करता था। नौवां प्रश्न है, एक मिनट, नौवां प्रश्न है, मानचित्र एक को दोबारा देखें और तलाश करें कि जिस प्रांत में आप रहते हैं उनमें से कई पुरानी राजशाही राजाओं के राज्य भी थी या नहीं। तो मानचित्र एक को अध्ययन करने से ज्ञात होता है कि जिस राज्य में हम रहते हैं वहाँ इंद्रप्रस्थ नामक राजशाही स्थापित थी, जिसे हम दिल्ली के नाम से जानते हैं चैप्टर के अनुसार। इस अतिरिक्त में अन्य राजशाही और वर्तमान प्रांत का नाम इस प्रकार से थे। राजशाही गुर्जर प्रतिहार जो कि गुजरात और पश्चिम मध्य प्रदेश के राज्य था। पाल बंगाल और बिहार पर इनका राज्य था। उत्कल उड़ीसा पे, पूर्वी चालुक्य आंध्र प्रदेश, राष्ट्रकूट महाराष्ट्र और उत्तरी कर्नाटक, चोल तमिलनाडु और आगे हैं चेर, जो चेर थे वह केरल, पांड्य दक्षिण तमिलनाडु। तो इन तरह से राजशाही थे और इनके राज्य थे। दसवां प्रश्न पूछ रहा है, जिस तरह के पंचायती चुनाव हम आज देखते हैं उनने उत्तर मेरूर के चुनाव किस तरह से अलग थे? तो वर्तमान समय के पंचायत उत्तर मेरूर के चुनाव में अंतर निम्नलिखित है। वर्तमान समय के पंचायत चुनाव किस तरह होता है? वर्तमान समय के पंचायत चुनाव सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार के द्वारा चुनाव किया जाता है। मतलब जो भी वयस्क हो गए हैं, जिनका मतलब 18 साल से ऊपर हो जाता है, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार द्वारा चुनाव किया जाता है और मतदाता अपने पसंद के उम्मीदवारों को ही मत देते हैं, कोई जोर जबरदस्ती नहीं होता। लेकिन उत्तर मेरूर में क्या था कि लॉट लॉटरी पद्धति द्वारा विभिन्न समितियों के सदस्य चुने जाते थे और चुनाव पूर्ण रूप से प्रत्याशियों के भाग्य पर निर्भर करता था। तो इस तरह से था इन दोनों में अंतर।
अगला प्रश्न है ग्यारह, प्रश्न नंबर ग्यारह, इस अध्याय में दिखलाए गए मंदिरों से अपने आसपास के किसी मौजूदा मंदिर की तुलना करें और जो सामान्यता और अंतर आप देख पाते हैं उन्हें बताएं। तो असामान्यता क्या है? इस अध्याय में दिखलाए गए मंदिर द्रविड़ शैली के स्थापत्य कला द्वारा निर्मित है, लेकिन वर्तमान में अधिकांश मंदिर बेसर शैली स्थापत्य कला द्वारा निर्मित है। बेसर शैली में द्रविड़ और नागर शैली का सम्मिलित होता है। समानता दोनों में क्या है? तो इन दोनों मंदिर में समानता यह है कि इन दोनों मंदिर में गर्भगृह में ही मूर्ति स्थित होती है, यानी केंद्र में ही मूर्ति स्थित होती है। इस चैप्टर का लास्ट प्रश्न, आज के समय में वसूले जाने वाले करों के बारे में और जानकारी हासिल करें। क्या ये नगद के रूप में, वस्तु के रूप में या श्रम सेवा के रूप में होते हैं? तो वर्तमान समय में प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष कर के रूप में वसूल किए जाते हैं। प्रत्यक्ष कर के रूप में आय कर, संपत्ति, उत्तराधिकारी कर, मृत्यु कर, अप्रत्यक्ष कर के रूप में उत्पादन शुल्क, बिक्री कर इत्यादि प्रमुख थे। वर्तमान समय में सभी कर नगद अथवा चेक के द्वारा जमा किए जाते हैं तथा किसी भी कर का भुगतान वस्तु के रूप में अथवा श्रम सेवा के रूप में नहीं लिया जाता है। तो इस तरह से था चैप्टर कक्षा सात का चैप्टर सेवन का Question answered जो कि हमने करा दिया। इससे पहले के वीडियो में हम लोग इसके रीड भी कर चुके थे। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। और साथ ही साथ अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी प्रेस कर ले ताकि मेरे आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय। जय हिंद, जय भारत।